Hello friends, welcome back to our channel plantss space. आज हम आपसे बात करेंगे Chrysanthemum यानी गुलदाउदी के सूखे फूलों के बारे में। आप में से कई लोग इन सूखे फूलों को कट करके फेंक देते हैं, इसको वेस्ट समझते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं है। इनसे आप बहुत ही अच्छा fertilizer बनाकर तैयार कर सकते हैं, जो कि आप अपने प्लांट्स में यूज़ कीजिए, आपको काफ़ी अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो इन सूखे हुए फूलों को हटाना ज़रूरी होता है क्योंकि ये प्लांट की एनर्जी को वेस्ट करते हैं। चाहे कोई सा भी पौधा हो, उसकी फ्लावरिंग जब पुरानी हो जाती है, फ्लावर्स पुराने हो जाते हैं, उनको कट कर दीजिए, तभी आपका प्लांट हेल्दी रह पाएगा और आगे भी काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग दे पाएगा। जैसे सीजनल प्लांट्स हैं, पिटूनिया है, पेंजी है, पॉपी है, डायंथस है, जब इनके फूल सूख जाएं तो उनको कट कर दीजिए, जिससे आपको बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग आगे भी पौधा देता रहेगा और एक ही पौधे पर कई सारे फ्लावर्स आपको मिलते रहेंगे। जब आपको सीड्स बनाने हो तब आप उनके सूखे हुए फूलों को कट ना करें, जो कि आप सीज़न के एंड में भी कर सकते हैं। तो इस तरह से हर सूख प्लांट पर से जो फूल सूख चुके हैं उनको आप हटा दीजिए, तो इससे प्लांट की एनर्जी सेव रहेगी। तो अब बात करते हैं किस तरह से इसका fertilizer आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। लास्ट ईयर हमने इसका लिक्विड fertilizer बनाया था, जो कि हमने डिफरेंट ऑर्गेनिक fertilizer वाली वीडियो में आपके साथ शेयर किया था। तो उसमें बनाने की विधि तो हमने नहीं बताई थी, लेकिन इनको आप एक कंटेनर में या किसी बकेट में इकट्ठा कीजिए और उसमें हल्का सा पानी को डाल दीजिए, तो उससे लिक्विड fertilizer बनाकर तैयार बनकर तैयार होता है, जो कि आप कुछ समय तक रखे रहिए और फिर उसको आप प्लांट्स में यूज़ कर सकते हैं। तो इस इस बार हम लिक्विड fertilizer नहीं बनाएंगे, इस बार हम ड्राई fertilizer बनाएंगे, जैसे कि कंपोस्ट बनाया जाता है उसी तरह से। इसको एक पॉट में, जो कि मिट्टी के गमले में या फिर किसी भी कंटेनर में आप इसको रख सकते हैं। सूखे हुए फूलों को ऊपर से इसमें दही या मट्ठा आप हल्का सा छिड़क दीजिए, स्प्रे कर दीजिए। उससे क्या होगा, उसमें बैक्टीरिया बनेंगे और वो उसको जल्दी से जल्दी fertilizer बनाकर तैयार कर देते हैं। और एक लेयर ऊपर से आप सॉइल से कवर कर दीजिए। तो मिट्टी से जब हम कवर करते हैं तो उससे क्या होता है, जो कंपोस्ट होगा उसमें जल्दी से जल्दी अंदर जो बैक्टीरिया बन चुके हैं वो जल्दी से जल्दी उसको fertilizer बनाने में मदद करेंगे। और लगभग एक महीने के अंदर या चालीस से पैंतालीस दिन में वो fertilizer बनकर तैयार हो जाएगा। सर्दियों में थोड़ा ज़्यादा समय भी लग जाता है, तो आप वेट कीजिए और आपको बहुत ही अच्छा fertilizer उसका बनकर तैयार हो जाएगा। जैसे आप नॉर्मल fertilizer का यूज़ करते हैं उसी तरह से आप उस fertilizer को भी यूज़ कर सकते हैं। और अगर आप अलग से नहीं बनाना चाहते हैं तो उसको कंपोस्ट बिन में आप डाल सकते हैं। देखिए इसमें नई नई कलियां भी आ रही हैं जो कि नहीं खिलती हैं, जो जहाँ पर ज़्यादा ठंड होती है वहीं पर ये कलियां खिल पाती हैं। हमारे यहाँ पर केवल एक ही बार फ्लावरिंग हो पाती है Chrysanthemum में। तो इस तरह से हमें ये कुछ फूल मिले हैं जो कि फेंकने का अभी बिल्कुल भी मन नहीं कर रहा है, इसको कंपोस्ट बनाने का बिल्कुल भी मन नहीं है। तो अभी ये थोड़े से अच्छे लग रहे हैं, तो इसको हम एक या दो दिन के लिए अपने पास रखेंगे।
तो काफ़ी खूबसूरत हैं, अभी भी इसमें कलर काफ़ी अच्छा है, लेकिन ये प्लांट की एनर्जी ले रहे थे इसलिए प्लांट पर से हटाना इनको ज़रूरी था, क्योंकि सूखे हुए फूलों को आप तुरंत हटा दीजिए। और इसको एक दो दिन के लिए हम साइड टेबल पर रखेंगे, तो जो कि देखने में भी काफ़ी अच्छे लगेंगे। और जब ये एक दो दिन बाद थोड़े सिकुड़ जाएंगे, क्योंकि पानी नहीं मिलता है इन्हें और ये बेकार भी हो चुके हैं, तो ये सिकुड़ जाएंगे जब, तब हम इनको कंपोस्ट बना देंगे, इसका ड्राई फर्टिलाइज़र बनाने के लिए डाल देंगे। इसमें गुलाब की पंखुड़ियाँ भी हैं जो कि बहुत ही सुंदर खुशबू देती हैं। तो गुलाब की पंखुड़ियाँ जब पुरानी हो जाएं, रोज़ पेटल्स, तो उनको आप रूम में रखिए, काफ़ी सुंदर खुशबू आती है। थोड़े दिन तक बहुत ही अच्छी खुशबू आती है और जब वो पुरानी हो जाए तो आप उसको कंपोस्ट बिन में डाल सकते हैं। तो इस तरह से सभी पौधों पर से सूखे हुए फूल हटाइए और उससे भी आप अलग से फर्टिलाइज़र बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरह का जो Chrysanthemum का फर्टिलाइज़र है, लिक्विड फर्टिलाइज़र जो लिक्विड फर्टिलाइज़र जो हमने लास्ट ईयर बनाया था, शायद ही किसी ने बनाया हो, तो वो हमने लास्ट ईयर लिक्विड फॉर्म में यूज़ किया था, इस बार हम सॉलिड फॉर्म में यूज़ करेंगे। दो दिन से काफ़ी ज़्यादा बारिश हो रही है तो हम आपके साथ वीडियो शेयर नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि प्लांट्स काफ़ी अभी पानी में हैं और बहुत ज़्यादा बारिश है। तो आप अपने प्लांट्स की देखभाल ज़रूर कीजिए। बारिश में भी आप अगर ज़्यादा पानी भर जाए तो आप समय-समय पर प्लांट्स को चेक कीजिए, क्योंकि कुछ प्लांट्स में आपके यहाँ पर ड्रेनेज सिस्टम अच्छा नहीं होगा तो उसमें पानी भी भर सकता है, तो उसको आप समय-समय पे चेक करते रहिए। तो हमारे प्लांट्स तो ड्रेनेज सिस्टम सबका ही अच्छा है, तो हमें ज़्यादा देखभाल नहीं करनी होती है। तो जो ये फूल बच गए हैं इनको भी हम जल्दी ही कट करेंगे, क्योंकि ये सभी फूल अभी बेकार हो चुके हैं और इसको भी हम एक साथ जो कंपोस्ट बनाएंगे उसको उसमें डाल देते हैं। तो इससे भी एक नेचुरल ऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र बनकर तैयार होता है, जो आपके पौधों में काफ़ी अच्छा रिजल्ट। फर्टिलाइज़र की कमी होती है वो इन इस तरह के फूलों से भी फर्टिलाइज़र बना सकता है, या फिर इकट्ठा जो कि जिसमें किचन वेस्ट आप डालते हो उसमें भी इनको आप डाल सकते हैं। तो देखिए ये हमने जो पहले कट किए थे फ्लावर्स वो हैं, जो कि एक फ्लावर ब्रिक बन चुकी है। तो इसी तरह से जब ये सारे फूल इकट्ठे हो जाएंगे हम इनको पॉट में डालकर उसमें या तो दही या मट्ठा डाल दीजिए या हल्का सा वाटर का स्प्रे कर दीजिए, उससे भी मॉइस्चर बन जाता है। तो इस तरह से वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.